हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का StudyIQ IAS Hindi में। मेरा नाम है Atul Jain. अपने कार्यकाल के मात्र कुछ महीने बाद ही झारखंड के मुख्यमंत्री champai soren को आज अपने पद से त्यागपत्र देना पड़ा है। आप में से काफी लोगों को याद होगा कि कुछ महीने पहले फरवरी में, 2 फरवरी को जहां तक मुझे याद है, champai soren साहब जो हैं उन्होंने बड़े अप्रत्याशित दशा में झारखंड के मुख्यमंत्री पद की शपथ ली थी। तो अब से कुछ देर पहले यह खबर आई है, अब से हार्डली आधा घंटा पहले यह खबर आई है कि champai soren साहब ने राज्यपाल महोदय से मिलकर उनसे अपने उनसे मिलकर अपने पद से त्यागपत्र दे दिया है। तो ऐसा क्या हुआ कि भाई champai soren मुख्यमंत्री बने थे और ऐसी क्या परिस्थितियां बनी कि इतनी जल्दी मात्र कुछ महीने में, कितने फरवरी में बने थे कि मार्च में बने थे, एक बार डबल चेक कर लेते हैं। फरवरी में ही बने थे, 2 फरवरी को वो बने थे और अभी जुलाई का महीना चल रहा है, 3 जुलाई आज है, तो मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, 5 महीने, मार्च, अप्रैल, मई, जून, 4-5 महीने खाली वो अपने पद पर रहे और उन्होंने अपने पद से त्यागपत्र दे दिया। तो ऐसा क्यों हुआ, इसके बारे में हम केवल अगले 5 मिनट में चर्चा कर लेंगे। लेकिन उसके पहले आपको बता दूं कि भाई हमारा P2I batch जो है वो शुरू हो रहा है 8 तारीख से, शाम 6 बजे वाला बैच है, लेकिन हमारी सेल जो है वो केवल 3 तारीख तक है, याद रखिएगा। तो आपको एजे लाइव कोड लगा के उस सेल से जुड़ना है। इस सेल में आप इस कोर्स को प्राप्त कर सकते हैं एजे लाइव कोड लगा के। रोज 3 घंटे की live class, mentorship, daily practice questions pre और मेंस के, मेंस के क्वेश्चंस का आपको रोजाना समाधान मिलेगा। इसके अलावा जो है आपको प्री और मेंस दोनों की टेस्ट सीरीज मिलेगी, 18 किताबें आपके घर पहुंचेंगी और अगर आप प्री क्वालिफाई करते हैं तो मेंस की तैयारी के लिए आपको हम दिल्ली बुलाएंगे। आपका रहना, खाना, पढ़ना सब इसी खर्चे में होगा। याद रखिए ये सेल केवल मध्यरात्रि तक है आज, तो आप अगर आज नहीं जुड़े तो भाई कल से आपको सेल का दाम नहीं मिलेगा। तो बिल्कुल तुरंत जुड़ जाइए, अपनी तैयारी को सही आकार प्रदान कीजिए। तो भाई champai soren साहब के मुख्यमंत्री बनने के पहले झारखंड के मुख्यमंत्री जो थे वो hemant soren थे। आप सभी जानते होंगे झारखंड मुक्ति मोर्चा नाम की एक पार्टी है जो इनके पिता शिबू सोरेन ने बनाई थी। तो शिबू सोरेन साहब के रिटायर होने के बाद hemant soren साहब झारखंड मुक्ति मोर्चा के प्रमुख हैं। झारखंड में चुनाव जीते थे ये और चुनाव जीतने के बाद ये मुख्यमंत्री बने थे। तो हुआ क्या था कि एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट जो है, प्रवर्तन निदेशालय, जिसके रोल पर बड़े सारे सवालिया निशान आजकल उठते रहते हैं, भारत के प्रवर्तन निदेशालय ने hemant soren साहब पर आ, काफी सारी आर्थिक गड़बड़ियों के आरोप लगाए थे। तो भाई hemant soren पे आरोप ये लगाए गए कि इन्होंने जो है एक जमीन के टुकड़े पर अवैध अवैध तरीके से कब्जा करने की कोशिश करी। कुछ 800 करोड़ रुपए के आसपास का यह घोटाला बताया गया और इस घोटाले के तहत, इस तथाकथित घोटाले के तहत hemant soren को गिरफ्तार कर लिया गया। ईडी ने उन्हें गिरफ्तार किया, गिरफ्तार करके उन्हें जेल भेजा गया। अब वो उन्होंने काफी समय, पिछले कुछ महीने से hemant soren साहब जेल में थे।
तो अब याद रखिए कि देखिए hemant soren, अब ऐसा ही एक और उदाहरण भी है अरविंद केजरीवाल का, जिनको भी ईडी ने गिरफ्तार किया था, लेकिन अरविंद केजरीवाल ने अपने पद से त्यागपत्र नहीं दिया था, वो जेल के अंदर से भी मुख्यमंत्री बने रहे थे। पर hemant soren ने ऐसा नहीं किया। गिरफ्तार होने के, जब hemant soren को यह बात सुनिश्चित हो गई कि वो गिरफ्तार होने वाले हैं, ये एकदम तय है, तो अपनी गिरफ्तारी सुनिश्चित होते ही hemant soren ने अपने पद से त्यागपत्र दे दिया। और इनकी सरकार में जो परिवहन मंत्री थे और झारखंड मुक्ति मोर्चा के बहुत वरिष्ठ नेता हैं, मतलब इनके पिता के जमाने से, इनके पिता के साथ उन्होंने राजनीति करी है, champai soren साहब, champai soren को उन्होंने मुख्यमंत्री बना दिया। तो एक तरह से जब champai soren मुख्यमंत्री बने भी थे तभी भी यह बात लगभग सबको पता थी कि hemant soren जब तक जेल में हैं तब तक champai soren मुख्यमंत्री हैं। यह बात लगभग सबके दिमाग में स्पष्ट थी कि अगर जैसे ही hemant soren जेल से छूटेंगे, champai soren अपना पद खाली करेंगे और hemant soren को उस पर वापस बिठाया जाएगा। यह बात सबके दिमाग में लगभग तय थी। पर हां, यह बात तय नहीं थी कि hemant soren कितने दिन जेल में रहेंगे, क्योंकि दिल्ली में हमने देखा है कि अरविंद केजरीवाल साहब की जमानत फिर भी हो गई है, लेकिन दिल्ली के कई सारे ऐसे नेता हैं जैसे मनीष सिसोदिया हो गए, आपके सत्येंद्र जैन हो गए, जो अलग अलग मामलों में जेल गए हैं ईडी से जुड़े हुए और वो वर्षों से जेल में हैं। तो यह तय नहीं था कि hemant soren जो है उनकी जमानत होने में कितना समय लगेगा। और झारखंड में अभी कुछ ही महीनों बाद चुनाव है, तो झारखंड मुक्ति मोर्चा के दिमाग में एक चीज यह भी थी कि अगर hemant soren जेल में रहेंगे तो शायद अगला चुनाव भी जो है वो champai soren साहब के नेतृत्व में ही लड़ा जाएगा। हालांकि पार्टी का चेहरा, पार्टी के सर्वमान्य नेता जो है वो hemant soren ही रहेंगे, ये बात तय थी। तो अभी कुछ दिनों पहले क्या हुआ, hemant soren को जमानत दे दी गई। और hemant soren को जो जमानत दी गई वो जमानत इस तरह से दी गई कि मतलब वो जमानत जमानत नहीं है, उस जमानत के आदेश में न्यायालय ने एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट को बहुत कड़ी लताड़ भी लगाई। उस आदेश में अदालत ने यह भी कहा कि ऐसा प्रतीत होता है कि जो एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट है, प्रवर्तन निदेशालय है, वो जबरदस्ती hemant soren को जेल में रखना चाहता था। कोई इनके खिलाफ कोई सबूत नहीं है, कोई इनके खिलाफ कोई साक्ष्य ऐसा नहीं है जिससे सिद्ध हो कि इस पूरे सौदे से, जो भी पूरा सौदा हुआ है जमीन का, इससे इन्हें कोई लाभ हुआ है। और जो मैं आपको पहले भी कई बार बता चुका हूं कि ईडी का प्राथमिक काम जो होता है वो मनी ट्रेल ढूंढना होता है कि भाई पैसा कहां से आया और कहां जा रहा है। उस मनी ट्रेल का भी कोई उदाहरण ईडी नहीं दे पाई, यह बात कोर्ट ने कही और यह बात कहकर hemant soren को जमानत दे दी। अब देखिए, सामान्य तौर पे जब जमानत मिलती है तो उसकी अपील की जाती है, यह बात सही है, ठीक है, अब अपील इसकी भी की जाएगी, लेकिन आमतौर पे जब अदालत इस प्रकार की फटकार के साथ जमानत देती है तो क्या होता है, कोई भी जो एजेंसी होती है वो दोबारा गिरफ्तार करने में थोड़ा सा संकोच करती है कि भाई अदालत ने ऑलरेडी फटकारा है, अब अगर दोबारा से गिरफ्तार करने में कुछ गड़बड़ हो गई तो अदालत और फटकार लगा सकती है या हमारे विरुद्ध आदेश भी जारी कर सकती है। तो इसीलिए hemant soren छूट गए हैं, जेल के बाहर आ गए हैं और ऐसा भी लगता है कि अभी कुछ समय तक उनको गिरफ्तार इस मामले में शायद नहीं किया जाएगा। तो ऐसे में राजनीतिक तौर पर यह एकदम स्पष्ट था कि अब champai soren साहब का जो समय है वो बहुत ज्यादा नहीं है। हालांकि कुछ अटकलें यह भी थी कि क्योंकि कुछ महीने बाद वहां पे विधानसभा चुनाव होने ही हैं, तो अब champai soren ही मुख्यमंत्री रह जाएंगे और hemant soren जो है वो अगले अगले चुनाव में मुख्यमंत्री पद का चेहरा होंगे, लेकिन ऐसा नहीं किया गया है। champai soren साहब, आज क्या हुआ झारखंड में, जो झारखंड मुक्ति मोर्चा और उनके समर्थक दल कांग्रेस वगैरह की बैठक हुई, उस बैठक में विधायकों ने एक बार फिर से hemant soren को अपना नेता निर्वाचित कर लिया। और जैसा कि आप सभी जानते हैं, भारत के संविधान के अनुसार मुख्यमंत्री वो होता है जो विधानसभा में बहुमत प्राप्त दल का नेता होता है। तो अब तक वो नेता champai soren थे, अब वो नेता hemant soren हो गए हैं। ठीक है, तो इसीलिए क्या हो गया, तुरंत प्रभाव से champai soren साहब जाके अपना त्यागपत्र राज्यपाल महोदय को दे आए और साथ के साथ hemant soren ने राज्यपाल महोदय को पत्र दे दिया कि अब जो है झारखंड मुक्ति मोर्चा के बहुमत प्राप्त विधायक दल का नेता मैं हूं। तो राज्यपाल महोदय जो है अब hemant soren को शपथ ग्रहण के लिए बुलाएंगे और मेरे ख्याल से कल वल हेमंत hemant soren साहब जो हैं वो शपथ लेकर दोबारा से झारखंड के मुख्यमंत्री बन जाएंगे। यह आपको स्पष्ट हो गया। अब इसमें याद रखने वाली बात एक और है कि राज्यों में जब भी मुख्यमंत्री इस्तीफा देता है, इसमें याद रखने वाली बात यह है कि अगर मुख्यमंत्री इस्तीफा देता है तो सारे मंत्रिमंडल का इस्तीफा माना जाता है। यह याद रखिएगा, अगर मुख्यमंत्री गया तो सारा का सारा मंत्रिमंडल भी गया। तो यानी कि अब जो शपथ ग्रहण होगा, ये शपथ ग्रहण जो होगा ये सिर्फ आपके सोरेन साहब का नहीं होगा, बल्कि ये झारखंड के पूरे मंत्रिमंडल का होगा। ये बात याद रखिएगा। जब hemant soren ने भी इस्तीफा दिया था तब भी पूरे मंत्रिमंडल का शपथ ग्रहण दोबारा हुआ था, क्योंकि सारे मंत्रियों का इस्तीफा साथ में माना जाता है। और अब अगर champai soren ने इस्तीफा दिया है और hemant soren मुख्यमंत्री बनेंगे तो भी champai soren के इस्तीफा देते ही सारे मंत्रियों का भी इस्तीफा साथ में माना जाएगा और सारा का सारा मंत्रिमंडल जो है वो एक बार दोबारा से शपथ लेगा। ठीक है, चलिए तो अभी के लिए इतना ही है इसमें। इस प्रक्रिया में अब कल वल से मेरे ख्याल से hemant soren साहब दोबारा से मुख्यमंत्री बन जाएंगे। इस मामले में अगर कुछ परिवर्तन होता है, कुछ नया होता है तो मैं आपको निश्चित तौर पे बताऊंगा। ठीक है, चलिए तो अभी के लिए इतना ही। जाते जाते फिर बता दूं, कुछ घंटे रह गए हैं भाई हमारे इस सेल में, तो तुरंत जो है आप एजे लाइव कोड लगाकर जुड़ जाइए पच्चीस नौ सौ निन्यानवे में। कल से इस कोर्स के दाम सत्ताईस नौ सौ निन्यानवे होने वाले हैं। तो भाई आप लोग जो हैं आज ही मध्यरात्रि के पहले इस कोर्स से जुड़ जाइए और अपनी तैयारी को एक सही आकार प्रदान कीजिए। इस चर्चा से जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.